Hello friends, welcome back to my channel Physics official friends आज हमारी वीडियो रहेगी लाइट के बारे में हम लाइट के जितने भी important topics या important points हैं वो मैं आपके साथ इस वीडियो में discuss करूँगी इस वीडियो को चुरू करने से पहले मैं आप से एक बात share करना चाहती हूं ये discuss करना चाहती हूं कि मैं इसी चैनल पर एक सीरीज लेकर आने वाली हूँ जिसमें मैं क्लास 6 से लेकर के 8 तक साइन्स की NCRT डिसकस करूँगी जो NCRT की समरी है वो पूरी मैं डिसकस करूँगी और उसकी जितनी वी वीडियो पार्ट्स में जो भी वीडियो बनेंगी उसकी मैं इक प्लेलिस्ट बनाऊंगी जो इसी चैनल पर मैं अपलोड करूँगी अगर आप किसी कॉंप्टिशन के तयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ये सीरीज आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है इसलिए आप इसको बिल्कुल भी मिस्मत कीजिएगा मैं जल्दी से जल्दी वह वीडियो अपलोड करूंगी और इसी चैनल पर आप उसको जाकर देखेगा ज्यादा देर ना करते हुए मैं इस वीडियो को सुरू करते हूं कि हमारा टॉपिक है लाइट लाइट मतलब प्रकास प्रकास जो है एक फिजिकल क्वांटिटी है ठीक है एक बहुत तिक कारक है ठीक है और लाइट इस तफॉर्म अफ एनरजी देट प्रोवाइट जो ना कि अफिकलंगों के कलर्स और बेंटिंक उफ लाइट लाइट दे लाइट करता है मैं लोप रिफ्लेक्शन जिसको हम्में परावर्तन का नियूब तीक है इस मैं आप देके ये एक प्लेन मिरर्भ है ठीक है चिक इसमें यह जो इंसिडेंट रहे है ये एक रह आ रह रहे की rouk हो उसी घृदसेंट सिर्फे पूज़ेंग संतों कि रहे हम परकुजों बता है उसको गचाहँ सही हुआँ जा इस किस अधाया परावर्तन को ही के बिमिध्य के बीच香 नाहीं हम्हाई को पुरहाई बता है के surface and the bounce back it is called the reflection जव कोई भी एक light किसी भी surface पर पढ़ती है कोई भी एक ray किसी service पर पढ़ती है और वह उसी से reflect हो जाती है ठीके उसको हम reflection कहते हैं किसी भी ray का एक surface पर पढ़ना उसके बाद उसका reflection होना इसी पूरे process को हम reflection कहते हैं reflection ray में first हमारी जो रे पढ़ती है उसको incident ray कहते हैं जैसे कि the ray of light that fall on the surface जो पहली किरण जो पहली ray हमारी light की जो पहली ray surface पर पढ़ती है उससे incident ray कहते हैं that's same as the ray of the light to get reflected back from the surface जो reflect होकर वापस जाती है जो किरण उसको हम reflected ray कहते हैं and let's see to normal it is an imaginary line यह जो normal है वो एक imaginary line होती है जो कि perpendicular कहलाती है किसके reflected ray और incident ray के बीच में ठीक है जो भी यह जो होता है यह होता है normal ओके यह मैं आपको पहले भी समझा चुकी हूँ incident way और reflected ray के बीच में जो perpendicular होता है उसे हम normal कहते हैं यह एक imaginary line होती है अब जो law of reflection है ठीक हमें two types provide कराता है law of reflection जो होते हैं वो two types को होते हैं ठीक है उसके two ही law होते हैं जैसे कि देखिए यह हमारी incoming light incident ray ठीक है en reflected light reflected light को हमने बोला है reflected rays ठीक है इसमें क्या होता है जो incident light incoming light होती है incident ray होती है और वो जो incident angle बनाती है ठीक है यह ठीटा one से denote करा गाए incident angle reflected angle के equal होता है ठीक है इसका first law हमारा यही कहता है अब बात करते हैं टाइप of reflection टाइप जो है वो हे टुकुल कैं थे हो निए रीघुलर रिफ्लेक्स रहें हो हो इसे मैं यो से लेक्षों सार्फेस लाइक डैट ऊफटे मिरर तरफसें हो गा उसका बहुत स्मूद सुर्फेस उगा जिससे जो है रेज़ों वह एकुरेट वे üben है टांस्मीट होंगी ठीक है एक वे में रफ्लेक्टेड होंगी सेटिन होता है हमारे इर्एगुलर रिफ्लेक्टिन जो नो rust दर तरद दरूरेक्षिन होगा सब्लाइर knit चलिए। अंहों में रेगुलर फ्लेक्शन होता नतों है। का यहां टू टाइप्स के होते हैं रेगुडर रिफ्लैक्षिन एंड रेगुडर अब हमने याँ प्लें सरफेस प्लें नियुक्त से कीज़zkें बात कर रहे हैं आए तो एह मिना यह देखते जाएं कि ईकवल एक्ल एंड सैज ऑफू जो सरे का जो साइज है वो जवसक्राश के साइज के साइज होगा मतलब जो हमें जो हमारा इमेज केynnछे हैं जो हम रियल हैं तीकि Lo पर है हमारा literally inverted inverted मतलब opposite बनेगी जैसे कि अगर हम देखते हैं हम right hand अपना up करते हैं तो मिरर में देखेगा हमारा left hand up हो रहा है ठीक है वो inverted होगी literally inverted image बनेगी जैसे कि आप ये एक example है यहाँ पर यहां पर यहां पर थीक है इस ओब्जेक्ट से ये वाली बीडेस हमारी image बनी है ठीके plane mirror के just opposite हमारी image बनी है यह हमारी image फॉर्म होई है plane mirror से यह देखिए यह कुछ इसके examples हैं यह देखिए periscope जो है यहां पर object रखा हुआ है यहां से raise गई यह reflect हुई यहां से reflect होकर इस mirror पर आई फिर यहां से reflect हुई और यहां से हम उसको देख पा रहे हैं ठीके अगर यह object है यह आई से हमने यहां से इसको देखिए यह हमारी रेस गई reflect हुई फिर यहां पहुची फिर यह यह जस्ट अपोजिट होती मतले reflect होती है यह एक periscope इसका एक plane mirror का just an example है ठीके आगे की वीडियो में मैं आपसे mirror और concave mirror and convex mirror डिसकस करोंगी उसक शेयर करो जाद से जाद सबस्क्राइब करो थैंक यू फर वाचिंग